Welcome to Sarika kitchen recipe. मैं आज लेकर आई हूँ दाल मोट की recipe, यानी कि चना दाल का मिक्सचर। चना दाल का मिक्सचर बनाना तो बहुत आसान है, लेकिन इसे बनाने आना चाहिए। कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, कुछ ट्रिक है, उसे फॉलो करेंगे तो बहुत ही आसानी से और बहुत अच्छा बन जाएगा, एकदम मार्केट जैसा, तो एकदम Crispy जैसा मार्केट में होता है, एक भी हार्ड नहीं होगा। तो चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमें ले लेना होगा चना दाल। चना दाल को मैं पहले साफ़ कर ली हूँ, तो मैं एक कप चना दाल ले ली हूँ, यानी कि दो से ढाई सौ ग्राम ये चना दाल होगा। तो चना दाल को हमें भिगो देना है। तो मैं इसे अच्छी तरह से धो ली हूँ और इसे भिगो दी हूँ। दाल को 10 से 12 घंटा भिगो देंगे, यानी कि ओवरनाइट इसे भिगो देना है। और इसमें डालेंगे बेकिंग सोडा, यानी कि खाने वाला सोडा। तो खाने वाला सोडा आधा चम्मच ले लिए हैं, तो इसमें खाने वाला सोडा थोड़ा ज़्यादा ही डालें। खाने वाला सोडा ज़रूर से डालें। अगर खाने वाला सोडा यहाँ पर डालना भूल गए तो आपका दाल मोट ख़राब हो जाएगा, एकदम ख़राब हो जाएगा, आपका दाल मोट हार्ड हो जाएगा। इसलिए चना दाल को भिगोने समय ही खाने वाला सोडा डालना है, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसे अच्छी तरह से फुलाना है, अगर ये कम फूला तो भी अच्छा नहीं बनेगा। ओवरनाइट इसे भिगो दिए थे तो ये बहुत अच्छी तरह से फूल गया है, पूरा फेन भी हो गया है, क्योंकि इसमें खाने वाला सोडा डाला हुआ है। चना दाल को अच्छी तरह से वॉश कर लें। इसे मैं बहुत अच्छी तरह से धो ली हूँ, चार पांच बार मैं एकदम साफ से धो ली हूँ इसे। इसका सारा पानी निकाल लिए हैं। हमें एक चाहिए टॉवेल। टॉवेल पे चना दाल को फैला देंगे। तो एक प्लेट पे टॉवेल रख दिए हैं और चना दाल को इस पर फैला देना है। बिना स्किप किए वीडियो देखें, जिससे अच्छा बनेगा। इससे ये होगा कि चना दाल का सारा पानी टॉवेल सोख लेगा और चना दाल में पानी नहीं बचेगा। चना दाल को इस तरह से टॉवेल पर फैलाकर और टॉवेल को पाँच मिनट के लिए इस तरह से ढक कर रख दें, जिससे सारा पानी टॉवेल सोख जाएगा। तो देखिए पाँच मिनट हो गया है, अब ये ड्राई हो गया है, इसमें एक्स्ट्रा पानी नहीं है। इसी तरह से कर लेंगे तो ये फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, बहुत जल्दी फ्राई हो जाएगा। अब चलिए फ्राई करते हैं। तो एक कढ़ाई में तेल को गर्म कर लिए हैं, तो मैं इसे रिफाइंड ऑयल में फ्राई कर रही हूँ। आप इसे सरसों का तेल में भी फ्राई कर सकते हैं। तो एक डालकर चेक कर ली हूँ, तेल हमें बहुत अच्छी तरह से गर्म चाहिए, एकदम अच्छी तरह से तेल गर्म रहेगा तो ये जल्दी फ्राई होगा। तो तेल को बहुत अच्छी तरह से गर्म कर दिए थे और इसमें डाल दिए हैं चना दाल को। चना दाल में नमक हल्दी कुछ नहीं डालना है अभी, सिर्फ चना दाल को ही फ्राई करना है। इस बात का भी ध्यान रखें, फ्राई करते समय इसमें नमक नहीं लगाना है। नमक लगा देंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएगा। छोटी छोटी बातों को ध्यान में रखकर बनाएंगे तो चना दाल का मिक्सचर बहुत ही अच्छा बनेगा। तो देखिए धीरे धीरे ऊपर ये उठने लगा है, जो ऊपर उठ गया है वो फ्राई हो गया है। इसका फ्राई होने का ही पहचान है कि चना दाल पूरी तरह से तेल के ऊपर आ जाना चाहिए, नीचे बैठा हुआ नहीं रहना चाहिए। नीचे बैठा हुआ है तो समझ जाइए अभी ये फ्राई नहीं हुआ है।
इसे चेक करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो देखिए ये पूरी तरह से ऊपर उठ गया है तो ये बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गया है। मैं आपको एक चेक करके दिखा दे रही हूँ। तो देखिए कितना अच्छा से ये Crispy हो गया, अच्छी तरह से एकदम टूट जा रहा है। तो ये फ्राई हो गया है, पूरा chana daal ऊपर आ गया है, आप देख सकते हैं। इसे हमें अब निकाल लेना है। इसमें कोई शक नहीं है कि ये फ्राई नहीं हुआ है, हंड्रेड परसेंट ये फ्राई हो गया है। अगर ये नीचे बैठा हुआ है तो ये फ्राई नहीं हुआ है और ऊपर उठ गया है तो ये फ्राई हो गया है, इसका यही पहचान है। तो इसे तेल से निकाल लें। प्लेट पर पेपर बिछा दिए हैं जिससे सारा तेल पेपर सोख लेगा। इसी तरह से सारे chana daal को निकाल ले कढ़ाई से। बहुत ही आसानी से ये मिक्सचर बनकर तैयार हो जाता है। तो इस तरह से बनाएंगे तो आपका भी एकदम परफेक्ट बनेगा। तेल को हमें फिर से थोड़ा सा गर्म कर लेना है क्योंकि फ्राई होते होते तेल थोड़ा ठंडा हो गया था, थोड़ा सा गर्म कर लें दस बीस सेकेंड। उसके बाद chana daal फिर से डाल देना है और उसी प्रोसेस में इसे फ्राई कर लें। इस बार मैं वीडियो को स्पीड कर दी हूँ तो जल्दी जल्दी आपको दिख रहा होगा। chana daal अच्छी तरह से ऊपर आ गया है। तो ये आ गया है तो मतलब ये फ्राई हो गया है, इसे हमें निकाल लेना है। इसी तरह से सारे chana daal को फ्राई कर कर रख लें। अगर आपको मिक्सचर ज़्यादा बनाना है तो chana daal का क्वांटिटी बढ़ा दें। मैं थोड़ा सा बनाई हूँ क्योंकि मुझे वीडियो बनाना था तो इसलिए मैं थोड़ा सा बनाई हूँ। आप ज़्यादा भी बना सकते हैं इसी तरह से। सिर्फ खाने वाला सोडा का क्वांटिटी भिगोने समय बढ़ा दें, इस बात का ध्यान रखें। अब इसी तेल में हमें मूंगफली को भी फ्राई कर लेना है। मूंगफली को फ्राई करते समय गैस हमें ज़्यादा हाई नहीं रखना है, मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम में मूंगफली को फ्राई करेंगे, नहीं तो मूंगफली जल जाएगा, क्योंकि मूंगफली बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है। तो ये तेज़ रहेगा गैस तो ऊपर से फ्राई हो जाएगा, अंदर से कच्चा रह जाएगा, इसलिए गैस को मीडियम में रखें। तो मूंगफली फ्राई हो गया, देखिए फट गया है। अगर मूंगफली फटने लगे तो समझ जाइए फ्राई हो गया है। गैस को बंद करें और मूंगफली को फटाफट निकाल लें, नहीं तो मूंगफली बहुत जल्दी जल जाता है। chana daal के ऊपर ही मूंगफली को निकाल दे रही हूँ क्योंकि दोनों को हमें बाद में मिक्सी करना है, तो उसी के ऊपर मैं निकाल दे रही हूँ। अगर आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
सारे मूंगफली को निकाल ली हूँ। तो चलिए इसमें अब मसाले मिलाते हैं। तो एक फ्राई पैन ले लिए हैं छोटा वाला, इसमें थोड़ा सा तेल डाले हैं एक चम्मच। तेल को हल्का गर्म करना है, ज़्यादा नहीं। अब इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिए हैं। ज़्यादा तेल गर्म कर देंगे तो हल्दी पाउडर जल जाएगा। तो हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल दिए हैं जिससे हल्दी पाउडर का कच्चापन निकल जाए। तो तेल को हल्का गर्म कर दें। chana daal और मूंगफली को एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिए हैं। इसमें मिक्स करने में आसानी होगा। अब उसी तेल में थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। तेल को और ठंडा कर लें, एकदम गुनगुना रखें क्योंकि लाल मिर्च पाउडर बहुत जल्दी जल जाता है। तो लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर को थोड़ा सा फ्राई करके डालें जिससे कच्चापन नहीं आएगा। अब इसमें मिक्स कर लें। तो देखिए हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर डालने से इसका कलर अच्छा हो गया है। अब इसमें मसाले डालना है। तो एक छोटा सा बाउल ले लिए, इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, नमक कम ही लें। थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्च पाउडर, एकदम थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा चाट मसाला लेना है। तो चाट मसाला डालते समय कैमरा ऑफ हो गया था, इसलिए मैं आपको चाट मसाला बाहर से दिखा दे रही हूँ। इतना पड़ेगा जितना पड़ेगा उतना। और थोड़ा सा काला नमक डाल दें। इन सबको हमें अच्छी तरह से मिक्स करना है। नमक कम डालें क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है और काला नमक भी डालें हैं, इसलिए नमक ध्यान से कम ही डालें। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लें और मिक्स करके इसको मिक्सचर में डाल दें। सारे मसालों को मिक्सचर में डाल दें। कम क्वांटिटी में बनाए हैं इसलिए थोड़ा-थोड़ा डाले हैं। क्वांटिटी के हिसाब से ही मसाले डालें, जितना ज़्यादा हो। बहुत ज़्यादा डालेंगे तो इसका स्वाद ख़राब हो जाएगा, इसलिए सब लिमिट से थोड़ा-थोड़ा ही डालें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। बहुत अच्छी तरह से मसालों को मिक्सचर में मिक्स कर लें। बहुत अच्छा बनकर तैयार हो गया है मिक्सचर। तो देखिए कितना आसान है इस मिक्सचर को बनाना। बस छोटी-छोटी बातों को ध्यान रखना है और वीडियो को पूरा देखना है, स्किप करके नहीं। तो अगर आप वीडियो को स्किप करके देखे हैं तो इसे ध्यान से देख लें, तभी ये अच्छा बनेगा। इसे मैं डब्बे में भरकर रख दे रही हूँ। आप भी ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर इसे डब्बे में भरकर रख दें और इसे महीनों तक खाएं। ये महीनों तक ख़राब नहीं होगा। तो आपको ये recipe कैसी लगी कमेंट करके बताएं। अच्छी लगी हो तो Like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए कितना Crispy बना है।